पिछले कुछ दिनों से एक विवाद लगातार पूरे देश में चर्चा में बना हुआ है वो है है हैश्टैग बॉयकॉट माल्दीज दरसल माल्दीज के जो राश्रुपती है मुईजू उन्होंने अपने चुनावी प्रचार प्रसार में जो है लगातार एक हैश्टैग का इस्तिमाल किया तो और वो है इंडिया उट दरसल इसका मतलब यह है कि जितने भी भारतियें हैं वह पूरी तरीके से मौल्दीज से बाहर निकल जाए इतना ही नहीं अब तो उन्होंने यह बी अलान कर दिया है कि जो भारतिये से नहीं मौलदीज में है वो 15 तारिक से पहल जो है खुला मोर्चा कोल दिया है दो बार पुडान मंत्री रहते हुए उन्होंने अपने चुनावी प्रचावर में हर बार हिंदु विरोधी और भारत विरोधी बयां दिये है अब उनकी पार्टी है बीएंपी अब उनकी तरफ से सोचल मीडिया पर एक कैम्पेंग जो है और उस कैम्पेंग के जरीए ये कोशिश की जारी कि आकर हिंदु को किस तरीके से टार्गेट किया जा सके इतना है ये हैश्टाइग इंडिया आउट का नारा जो मौल्दीज में चल रहा है अब वही सोचल मीडिया के जरीए बांगलादेश में भी खूब ट्रेंड कर रह स्वाधत करते हुए नजर आते हैं चाहिए वो जी ट्वंटी की बात करें या प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी जब बांगलादेश का दौरा करते हैं किस तरीके से शेख हसीना एयरपूर्ट पर पहुचती है पीम मोधी का लेकिन ये सब जाहिर सी बात है विपक्ष को र सीना ने लेगी लेकिन अब ये समझे कि सोचल मीजा कैंपेंग के जरी ये कोशिश की जा रही है कि जो हिंदू है उन्हें टार्गेट बनाया जा सके इतना ही नहीं अब विपक्ष की नेता की तरसी जब इस तरीके की बयानबाजी की जा रही है तो जाहिर सी बात है कि इस लेकिन जो अभी फिलाल वहां की प्रधान मंतरी यानि कि शेक हसीना जो है उन्होंने साफ तोर पर कहते है कि ये विपक्ष का जो है सोच हो सकती है हमारी सोच ऐसी नहीं है क्योंकि हमने ये भी देखा है कि बागलादेश की प्रधान मंतरी शेक हसीना जो है जब वो प्रध